Hello guys, welcome to Vidya Laxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज CLASS-10th इतिहास फर्स्ट नंबर चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय लेकर आए हैं। तो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय से रिलेटेड जितना क्वेश्चन है उसका आज हम आंसर बताने वाले हैं। तो चलिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए और बढ़ते हैं Chapter-1 के क्वेश्चन की ओर। देखिए, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है जो संक्षिप्त में लिखने के बोले हैं, तो इतिहास है, बड़ा तो होंगे ही। ओके, देखिए एक का क नंबर क्वेश्चन है कि ज्यूसेपे मैत्सिनी के बारे में आपको लिखना है। ओके, तो देखिए इसका उत्तर होंगे ज्यूसेपे मैत्सिनी का जन्म 1807 ईस्वी में जेनेवा में हुआ था और यह कार्बोनरी के गुप्त संगठन का सदस्य बना। 24 साल की युवा अवस्था में लिगुरिया में क्रांति करने के लिए उसे बहिष्कृत कर दिया गया। तत्पश्चात उसने दो और भूमिगत संगठनों की स्थापना की, पहला मार्सई में यंग इटली और दूसरा बर्न में यंग यूरोप, जिसके सदस्य पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मन राज्यों में समान विचार रखने वाला युवा थे। मैत्सिनी का विश्वास था कि ईश्वर की मर्जी के अनुसार राष्ट्र ही मनुष्य की प्राकृतिक इकाई थी। 1830 के दशक में मैत्सिनी एकीकरण इतालवी गणराज्य के लिए सुविचारिक कार्यक्रम प्रस्तुत की। मैत्सिनी द्वारा राजतंत्र का घोर विरोध करके और प्रजातांत्रिक गणतंत्रों के अपने सपने से रूढ़िवादियों को हरा दिया। मेटरनिख ने उसे हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे बड़ा खतरनाक दुश्मन बताया। ओके, क नंबर का उत्तर आपको यहाँ तक लिखना है। फिर बढ़ते हैं ख नंबर उत्तर की ओर। देखिए ख नंबर का क्वेश्चन है कि काउंट कैमिलो दे काउर के बारे में आपको लिखना है। देखिए इसका उत्तर होंगे काउंट कैमिलो दे काउर इटली के सार्डिनिया पीडमांट राज्य का मंत्री प्रमुख था। इटली की एकीकरण आंदोलन में उसने महत्वपूर्ण योगदान दिया। वह न तो क्रांतिकारी था और न ही जनतंत्र में विश्वास रखता था। इतालवी अभिजात वर्ग के सभी अमीर और शिक्षित सदस्यों की भांति वह फ्रेंच भाषा का बढ़िया प्रयोग करता था।
काउंट कैमिलो दे कावूर एक चतुर कूटनीतिक था। उसने फ्रांस से एक कूटनीतिक संधि कर ऑस्ट्रेलियाई बलों के अठारह सौ उनसठ ईस्वी में हरा पाने में सफल हुआ। गोरीबाल्डी का साथ लेकर उसने 1860 ईस्वी में दक्षिण इटली और दो सिसिलियों को जीतने में सफल रहा था तथा स्पेनी शासक को हटाने में भी सफल रहा और 1861 में इटली का एकीकरण पूरा कर विक्टर इमैनुएल द्वितीय को एकीकृत इटली का राजा बनाया। ओके, फिर बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए आपका ग नंबर क्वेश्चन है कि यूनानी स्वतंत्रता युद्ध, यानी यूनानी स्वतंत्रता युद्ध के बारे में आपको बताना है। चलिए बताते हैं। पंद्रहवीं सदी से यूनान ओटोमन साम्राज्य का हिस्सा था। यूरोप में क्रांतिकारी राष्ट्र राष्ट्रवाद की प्रगति से यूनानियों का आज़ादी के लिए संघर्ष 1821 ईस्वी में आरंभ हो गया। यूनान में राष्ट्रवादियों को निर्वासन में रह रहे यूनानियों के साथ पश्चिम यूरोप के अनेक लोगों का भी समर्थन मिला, जो प्राचीन यूनानी संस्कृति के प्रति सहानुभूति रखते थे। कवियों और कलाकारों ने यूनान को यूरोपीय सभ्यता का पालन बताकर प्रशंसा की और एक मुस्लिम साम्राज्य के विरुद्ध यूनान के संघर्ष के लिए लोगों को इकट्ठा किया। अंग्रेज कवि लॉर्ड बायरन ने धन इकट्ठा किया और बाद में युद्ध लड़ने भी गए, जहां 1824 ईस्वी में बुखार में से उनकी मृत्यु हो गई। अंततः 1832 ईस्वी में कुस्तुनतुनिया की संधि में यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र की मान्यता दी गई। ओके, आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है। चलिए फिर बढ़ते घ नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए आपको घ नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं, फ्रैंकफर्ट संसद के बारे में आपको लिखना है। चलिए बढ़ते इसका उत्तर की ओर। तो देखिए जर्मन क्षेत्र में भारी संख्या में राजनीतिक संगठन में फ्रैंकफर्ट शहर में मिल मिलकर सर्व जर्मन नेशनल असेंबली के पक्ष में मतदान का फैसला लिया। 18 मई 1848 ईस्वी को 831 निर्वाचित प्रतिनिधियों ने एक सजे धजे जुलूस में जाकर फ्रैंकफर्ट संसद में अपना स्थान ग्रहण किया। यह संसद सेंट पॉल चर्च में आयोजित हुई। उन्होंने एक जर्मन राष्ट्र के लिए एक संविधान का प्रारूप भी तैयार किया, जिसकी अध्यक्षता संसद के अधीन रहने वाले शासक ने की। जब प्रतिनिधियों ने प्रशा के राजा फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ को ताज पहनाने की पेशकश की तो उसने उसे अस्वीकार कर उन राजाओं का साथ दिया जो निर्वाचित सभा के विरोधी थे। जहाँ कुलीन वर्ग और सेना का विरोध बढ़ गया, वही संसद का सामाजिक आधार कमजोर हो गया। संसद में मध्य वर्गों का प्रभाव अधिक था। उन्होंने मजदूरों और कारीगरों की मांग का विरोध किया, जिससे वे उनका समर्थन खो बैठा। अंत में सैनिकों को मुकाबला किया और असेंबली भंग होने पर मजबूर हुई। चलिए फिर बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अब क्वेश्चन नंबर वन का अंग बोल रहे हैं कि राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका के बारे में आपको बताना है। चलिए इसके उत्तर की ओर बढ़ते हैं। उत्तर है कि राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, परंतु उदारवादी आंदोलन में महिलाओं को राजनीतिक अधिकार प्रदान करने का मुद्दा विवादास्पद था, माने विवाद था। फिर भी बड़ी संख्या में महिलाओं ने आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। महिलाओं ने अपने राजनीतिक संगठन स्थापित किया, समाचार पत्र प्रकाशित किए और राजनीतिक बैठकों तथा प्रदर्शनों में भाग लिया। तो गाइज आपका वन नंबर क्वेश्चन समाप्त होते हैं। फिर बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर टू दे रखे हैं कि फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी कारीगरों ने क्या कदम उठाया। तो चलिए बढ़ते उत्तर की ओर। देखिए इसका उत्तर होंगे कि 1789 ईस्वी में फ्रांस एक ऐसा राज्य था जिस पर निरंकुश राजा का शासन था। क्रांति के पश्चात प्रभु सत्ता राजतंत्र से निकलकर फ्रांसीसी नागरिकों के हाथों में आ गई। आरंभ में, आरंभ से ही फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने ऐसे अनेक कदम उठाए जिनसे फ्रांसीसी नागरिकों में एक सामूहिक पहचान की भावना पैदा हो गई थी। चलिए किस प्रकार पैदा हो गई थी हम लोग नंबर वाइज उसको लिखने का प्रयास करते हैं। देखिए आपको फर्स्ट नंबर में लिखना है कि पितृभूमि और नागरिक जैसे विचारों ने एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया, जिसे एक संविधान के अंतर्मन एक समान अधिकार प्राप्त थे। नंबर टू में लिखना है एक नया फ्रांसीसी झंडा चुना गया जिसने पहले से राज्य ध्वज की जगह ली। नंबर थ्री में लिखना है सक्रिय राज नागरिक के समूह द्वारा स्टेट जनरल का चुनाव किया जाने लगा, जिसका नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया गया। और फोर में लिखना है राष्ट्र के नाम पर नई स्तुतियाँ रची गई, शपथ ली गई और शहीदों का गुणगान गाया।
फिर नंबर फाइव में आपको लिखना है कि एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था लागू की गई, जिसने अपने भूभाग में रहने वाले सभी नागरिकों के लिए सामान्य सामान्य कानून बनाई। नंबर सिक्स में लिखना है, आंतरिक आयात निर्यात शुल्क समाप्त कर दिया गया तथा नाप तोल एक समान व्यवस्था लागू किया गया। नंबर सेवन में लिखना है, क्षेत्रीय भाषाओं को निरुत्साहित किया गया और पेरिस में प्रयोग होने वाले भाषा फ्रेंच को ही राष्ट्र के साझा भाषा बनाया गया। चलिए अब बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है कि मारियान और जर्मेनिया कौन थे, जिस तरह उन्हें चित्रित किया उसका क्या महत्व है, जो कि ये क्वेश्चन आपका बहुत इम्पोर्टेंट है। ओके, ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बढ़ते हैं उत्तर की ओर। देखिए मारियान फ्रांस का लोकप्रिय ईसाई नाम व राष्ट्र रूपक थी, जिसमें जन राष्ट्र के विचार को रेखांकित किया। उसके चिन्ह लाल टोपी, तिरंगा और कल की स्वतंत्रता की गणतंत्र थी। मारियान की प्रतिमाएं सार्वजनिक चौकों पर लगाई गई ताकि जनता को एकता के राष्ट्रीय प्रतीक की याद आती रहे और लोग उसे सामर्थ्य स्थापित कर सके। मारियान की छवि सिक्कों और डाक टिकटों पर अंकित की गई। इसी तरह जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र का रूपक बन गया। जासूस अभिव्यक्तियों में जर्मनिया बलूत वृक्ष के पत्तों का मुकुट पहने पहनती है, क्योंकि जर्मन बलूत वीरता का प्रतीक है। चलिए फिर बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर दे रखे हैं कि जर्मन एकीकरण की प्रक्रिया का संक्षिप्त में उत्तर बताइए। तो चलिए इसका उत्तर होंगे जर्मन के एकीकरण की प्रक्रिया 1848 ईस्वी में जर्मन महासंघ के विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित सदस्य द्वारा शासित राष्ट्र राज्य बनाने के प्रयास के साथ किया गया। मगर राष्ट्र निर्माण की यह उदारवादी पहल राजशाही और फौज की ताकत ने मिलकर दबा दी। उनका प्रसा के बड़े भूस्वामियों ने भी समर्थन किया। इसके पश्चात प्रसा ने जर्मनी एकीकरण के आंदोलन का नेतृत्व संभाला। उसका प्रमुख मंत्री ऑटोमान बिस्मार्क इस प्रक्रिया का जनक था, जिसमें प्रसा की सेना और नौकरशाह की मदद ली। सात वर्षों यानी अठारह से लेकर इकहत्तर तक के दौरान ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क और फ्रांस ने तीनों युद्ध में प्रसा की जीत हुई और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी की। जनवरी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में वर्साय में हो एक समारोह में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित किया गया। चलिए फिर बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, अपने शासन वाले क्षेत्रों में शासन व्यवस्था को ज़्यादा कुशल बनाने के लिए नेपोलियन ने क्या उपाय किए? तो देखिए इसका उत्तर होंगे, ये फाइव का उत्तर है, आप देख कर लिखिएगा क्वेश्चन कि अपने शासन वाले क्षेत्रों में शासन व्यवस्था को ज़्यादा कुशल बनाने के लिए नेपोलियन ने निम्नलिखित सुधार किए। फर्स्ट में लिखना है कि उसने प्रशासनिक तंत्र को अधिक तर्कसंगत और प्रभावी बनाया। सेकंड में लिखना है उसने 1804 में नागरिक संहिता बनाई। उसने जन्म पर आधारित विशेषाधिकार समाप्त कर दिए। उसने कानून के समक्ष बराबरी और संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित बनाया। फिर नंबर थ्री में लिखना है उसने प्रशासनिक विभाजनों को सरल बनाया, सामंती व्यवस्था को खत्म किया और किसानों को भू दास दास्व और जामीन जागीरदारी शुल्कों से मुक्ति दिलाई। फिर नंबर फाइव में आपको लिखना है शहरों में भी कारीगरों के श्रेणी संघों को नियंत्रण को हटा दिया गया, यातायात और संचार व्यवस्थाओं को सुधार किया। नंबर फाइव में लिखना है उसी के शासनकाल में किसानों, मजदूरों, कारीगरों और उद्योगपतियों ने पहली बार आज़ादी का स्वाद चखा। चलिए अब बढ़ते हैं चर्चा करें का क्वेश्चन की ओर। देखिए चर्चा करें का क्वेश्चन फर्स्ट नंबर दे रखे कि उदारवादियों की 1848 की क्रांति का क्या अर्थ लगाया जाता है, उदारवादियों ने किन राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक विचारों को बढ़ावा दिया? तो इसका उत्तर होंगे 1848 की उदारवादियों की क्रांति का मतलब था कि वे स्वतंत्र राष्ट्र राज्य की स्थापना करना चाहते थे। जब क्रांति की स्वतंत्रता और सभी लोगों के लिए समान कानून और स्वतंत्रता हो, उदारवादियों ने जिन राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक विचारों को बढ़ावा दिया वे निम्न है। तो क्या क्या बढ़ावा दिया, चलिए बढ़ते हैं। वन पैराग्राफ छोड़कर लिखिएगा राजनीतिक विचार। फिर राजनीतिक विचार में कौन कौन आते हैं, तो उदारवादियों ने सहमति वाली सरकार की अवधारणा पर बल दिया, निरंकुश शासन और पादरी वर्ग के विशेषाधिकारों को समाप्त किया, संसद द्वारा संवैधानिक प्रतिनिधि सरकार, घ नंबर लिखना है संपत्तियों का अनुल्लंघनीय अधिकार माने उल्लंघनीय।
फिर ए वन पैराग्राफ छोड़ के लिखना है कि सामाजिक विचार, किसी राज्य के सभी नागरिक को सामाजिक समानता प्रदान करना उदारवादियों की महत्वपूर्ण प्राथमिकता थी। नेक्स्ट, वह मत यानी वोट देने और प्रतिनिधि सरकार के निर्वाचित होने का अधिकार चाहते थे। 19वीं सदी में यूरोप में उन्हें मताधिकार प्राप्त नहीं था। जिनके पास निजी संपत्ति नहीं थी, महिलाओं को अवयस्क का दर्जा देते हुए उन्हें पिता और पतियों के अधीन कर दिया गया था। अब आते हैं हम लोग आर्थिक विचार में। आर्थिक विचार में क्या क्या थे? उदारवादियों बाजारों की मुक्ति के पक्षधर थे। वे चीज़ों और पूंजी के आवागमन पर राज्य द्वारा लगाए गए नियंत्रण को खत्म करना चाहते थे। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर टू दे रखे हैं कि यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति के योगदान को दर्शाने के तीन उदाहरण दीजिए। तीन उदाहरण, ओके। तो चलिए तीन उदाहरण हम लोग लेते हैं, क्या क्या है। देखिए फर्स्ट में है आपका, आप लोग क्वेश्चन देखकर लिख सकते हैं कि राष्ट्रवाद के विकास में सांस्कृतिक जुड़ाव को रोमानीवाद नाम दिया। रोमानीवाद के उदाहरण है। देखिए फर्स्ट में लिखना है कि लोक संस्कृति। जर्मन दार्शनिक योहन गॉटफ्रीड हर्डर ने दावा किया कि रोमानी जर्मन संस्कृति उसके आम लोगों में निहित थी। उसने लोक संगीत, लोक काव्य और लोक नृत्यों के माध्यम से जर्मन राष्ट्र की भावना को प्रचारित प्रसारित किया। नंबर टू में लिखना भाषा। पोलैंड में राष्ट्रवाद के विकास में भाषा ने एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। पोलैंड के रूस के कब्जे वाले हिस्सों में पोलिश भाषा प्रतिबंधित थी। जब पादरियों ने रूसी बोलने से इनकार किया तो उन्हें सजा दी गई। इस प्रकार पोलिश भाषा रूसी प्रभुत्व के विरुद्ध संघर्ष के प्रतीक के रूप में देखी जाने लगी। चलिए तीसरा नंबर मैं आपको लिखना संगीत। कोर, ये संगीत में लिखना कोरल कुर्पिस्की एक पोलिश नागरिक ने राष्ट्रीय संघर्ष पर अपने ओपेरा और संगीत गुणगान किया और पोलोनेस और माजुरका जैसे लोकनृत्यों को राष्ट्रीय प्रतीक में बदल दिया। चलिए बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि इन्हीं दो देशों पर ध्यान केंद्रित करते हुए बताएं कि 19वीं सदी में राष्ट्र किस प्रकार विकसित हुए। तब क्वेश्चन देखकर लिख सकते हैं कि 19वीं सदी में राष्ट्र विभिन्न तरीकों से विकसित हुए। चलिए पहला राष्ट्र हम ले लेते हैं इटली को। देखिए इटली, इटली, सार्डिनिया, पीडमोंट और उनके विभिन्न विभागों जैसे ऑस्ट्रिया आदि के शासकों के साथ हुए अनेक युद्धों के बाद उभरा, लेकिन यह केवल कूटनीतिक कौशल, कौशल से संभव हो सका। दूसरा में लिखना है।
वही ब्रिटेन का खून खराबे का कोई इतिहास नहीं है। वहाँ वह वहाँ एक जातीय समूह अंग्रेज ने अन्य जातीय समूह पर अपना दबदबा कायम किया और एक नया ब्रिटनी राष्ट्र बनाया और आंग्ल संस्कृति का प्रचार प्रसार किया। नए ब्रिटेन के प्रतीक चिन्ह ब्रिटानी झंडा और राष्ट्रीय गान को खूब बढ़ा दिया। आयरलैंड इसका उदाहरण बना। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। फोर नंबर क्वेश्चन है कि ब्रिटेन में राष्ट्रवाद का इतिहास शेष यूरोप की तुलना में किस प्रकार भिन्न था। आप लोग क्वेश्चन देखकर लिख सकते हैं कि ब्रिटेन में राष्ट्रवाद का इतिहास शेष यूरोप की तुलना में निम्न प्रकार भिन्न था। फर्स्ट नंबर लिखना है, यूरोप में राष्ट्रवाद शक्तिशाली क्रांतियों, युद्धों और सैन्य अभियानों के फलस्वरूप विकसित हुआ। इसके उदाहरण है जर्मनी और इटली का एकीकरण। नंबर टू में लिखना है, ब्रिटेन इसका अपवाद था, वहाँ राष्ट्रवाद के लिए कोई युद्ध नहीं लड़ा गया। नंबर थ्री में लिखना है, ब्रिटेन में अंग्रेज, स्कॉटिश, वेल्ट आदि जैसे जातीय समूह शामिल थे। नंबर फोर में आपको लिखना है, उनमें से अंग्रेज धीरे धीरे ताकतवर होते चले गए और उन्होंने नए अन्य जातीय समूहों का प्रभुत्व जमाना आरंभ कर दिया। फाइव में लिखना, पहले उन्होंने स्कॉटिश लोगों को अपने देश में शामिल किया, फिर उन पर प्रभुत्व स्थापित किया। नंबर फाइव सिक्स में लिखना है, फिर उन्होंने आयरिश लोगों पर नियंत्रण किया और इस प्रकार United Kingdom of Great Britain बिना किसी खून खराबे को उभरा। चलिए अब बढ़ते क्वेश्चन नंबर की ओर। देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन है, बाल्कन प्रदेशों में राष्ट्रवादी तनाव क्यों पनपा। चलिए फाइव नंबर का उत्तर होंगे फर्स्ट कि बाल्कन प्रदेशों में अनेक जातीय समूह निवास करते थे। फिर दूसरा में लिखना है, उस पूरे क्षेत्र पर ऑटोमन साम्राज्य का आधिपत्य था जो अपने पतन के कगार पर था। नंबर थ्री में लिखना, इसी समय स्लाव बाल्कन के जातीय समूह भी उदारवादी और राष्ट्रवादी विचारों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सके। अतः यह सभी जातीय समूह अपने लिए व्यक्तिगत राष्ट्र राज्य की मांग करने लगे। फिर आपको फोर नंबर देकर लिखना है, इसी दौर में उसने बीच खटासपूर्ण संबंध संबंध पनपे, उनमें बहुधा कूटतापूर्ण यानी कूटनीतिक संघर्ष चलता रहा। नंबर फाइव में लिखना है, वे सभी अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाना चाहते थे। नंबर सिक्स में लिखना है, रूस, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी जैसे ताकतें बाल्कन पर अन्य शक्तियों की पकड़ पकड़ को कमज़ोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। नंबर सेवन में लिखना है कि बाल्कन के जल क्षेत्र पर नियंत्रण करके उन्होंने यूरोप में नौसैनिक प्रभुत्व स्थापित करने की भी योजना बनाई। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और यही क्वेश्चन आपका लास्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रवाद, नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रवाद और राष्ट्र राज्य का विचार कैसे उभरा। तो आप लोग क्वेश्चन देखकर लिख सकते हैं कि राष्ट्रवाद और राष्ट्र राज्य के विषय ये विचार निम्न प्रकार उभरा। नंबर वन देखकर लिखना है, राष्ट्रवाद और राष्ट्र राज्य का विचार यूरोपीय महादेश की सांस्कृतिक विविधता एवं प्रादेशिक सामाजिक समूह से उभरा। टू नंबर देखकर लिखना है, औद्योगिकीकरण के कारण यूरोपीय समाज में परिवर्तन से नए माध्यम वर्ग का उदय हुआ। थ्री नंबर देखकर लिखना है, इनमें श्रमिक, कार्यशील जनसंख्या, उद्योगपति, व्यवसायी, प्रोफेशनल आदि शामिल थे। फिर नंबर फोर देकर लिखना है, मध्यम वर्ग के शिक्षित और उदार लोगों ने यूरोपीय समाज के सांस्कृतिक रूप से समक्ष वर्गों को एक करने का विचार किया। और लास्ट फाइव नंबर में लिखना है, अतः उनसे राष्ट्रवाद का विचार किया, इससे राष्ट्रवाद के विचार का उदय हुआ। तो गाइज आपका यहीं पर ये फर्स्ट नंबर का जितना क्वेश्चन था सब उत्तर बता चुके हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।